सब्सक्राइब कर लीजिए अपने चैनल Tech Gyan Pitara को और बेल आइकॉन को भी दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे प्रॉपर तरीके से पहुंचता रहे।
दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Tech Gyan Pitara में फिर से एक बार। मैं आज आपके लिए लेके आया हूं 10 day cctv course का क्लास टू। ये क्लास टू है, इससे पहले क्लास वन था जिसमें हम CCTV कैमरे के बारे में समझे थे, जिसमें हमें पता चला था कि CCTV कैमरा होता क्या है। ये वाले क्लास में हम समझेंगे टाइप ऑफ CCTV और टूल्स रिक्वायरमेंट। ये भी पूरा थ्योरी है, इसमें मैं आपको दिखाऊंगा, कैमरे दिखाऊंगा, समझाऊंगा कि कितने प्रकार के कैमरे होते हैं और कौन से कौन से टूल आपको आगे जब आप CCTV का काम करोगे तो कौन से कौन से टूल आपके बैग में होने चाहिए जिससे कि आप CCTV का काम बहुत अच्छे से कर सको। दोस्तों हर एक क्लास को आप पूरा देखा करो, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। कहीं आपके पास अभी समय नहीं है तो अभी रोक दो वीडियो को, जब आपके पास समय रहेगा तब आप देखना, बट वीडियो को पूरा देखना। एक पहला क्लास, दूसरा क्लास, दसवें क्लास तक आप कहीं पूरा देखेंगे तो आप अच्छे CCTV कैमरे के इंस्टॉलर बन सकते हो। दोस्तों कहीं आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए देखिए सब्सक्राइब के बटन में जैसे ही क्लिक करेंगे तो बेल आइकॉन में क्लिक करेंगे और यहाँ पे करेंगे ऑल। ऑल में जैसे ही क्लिक करेंगे तो मैं कोई भी वीडियो आप अपलोड करता हूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे प्रॉपर तरीके से पहुंच जाएगा। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, वीडियो को देखने से पहले देखिए ये लाइक का बटन है, ये लाइक कर दीजिए। हमेशा वीडियो को लाइक करिए और आगे बढ़िए। आशा करता हूं कि आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों बहुत लोगों का कमेंट था कि सर आप सिखा रहे हो, कुछ पैसा नहीं ले रहे हो। देखो पैसे की कोई भी जरूरत नहीं है, मैं पहले भी बोला हूं फ्री है और आज भी फ्री है, ठीक है। और आने वाले समय में भी मेरे पूरे सेशन फ्री रहने वाले, कहीं भी मैं आप लोगों से एक रुपया नहीं लेने वाला। हाँ आप मेरी मदद करना चाहते हो तो मदद कर सकते हो। एक एरिया है जहां पे आप मेरी मदद कर सकते हो, तो वो जगह है कि आप लोगों की मदद करो। आप जैसे मान के चलो ट्रेन में जाते हो, खाना खाते हो और खाना बच जाता है, वो खाना किसी जरूरतमंद को दे दो। जो खाना भी बचता है उस खाने को दूसरे को देने की कोशिश करो। मान के चलो आप ट्रेन में जाते हो और किसी के पास खाना नहीं है, उस खाने को, कहीं आपके पास खाना बच गया तो उस खाने को उसको ऑफर करो। पूछना नहीं है सर आप खाओगे क्या, डायरेक्ट उसको लेके दे दो, सर ये खाइए, रोटी सब्जी खाइए आप। आदमी खाता है, ठीक है। अटेंडर लोग रहते हैं, उनके पास खाना नहीं रहता है, उनको खाना प्रोवाइड करो। जो जहां भी आप घूमने जाते हो, जहां भी आप घूमने जाते हो, आपको जो भी कमजोर दिखता है उसको एक बिस्कुट का पैकेट या रोटी सब्जी जो आप जो आप दे सकते हो, यही मेरी मदद है दोस्तों, ठीक है। आपके घर में जब आप रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हो, जब आप रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हो, जब बहुत सारा ग्रेवी बच जाता है, बहुत सारा सलाद बच जाता है, हर एक रेस्टोरेंट में पार्सल का सुविधा रहता है फ्री में। आप सिंपली उस ग्रेवी को, उस सलाद को, रायता वायता सबको पार्सल कराओ, दो रोटी अपने से डलवाओ उसमें और किसी ज़रूरतमंद को दे दो। यही आपका कॉस्ट है, यही आपकी फीस है दोस्तों।
आप कौन-कौन ये काम कर रहा है नीचे मुझे कमेंट करके बताना, और कौन-कौन करेगा वो भी मुझे नीचे करके कमेंट करके बताना। और जितने भी लोग मेरे वीडियो देख के CCTV कैमरे काम सीख रहे हैं, कुछ पैसा कमा रहे हैं, तो दोस्तों लोगों की हेल्प जरूर करना, ठीक है। आपको पता है कि आप जो खाना खाते हो, आप जो गेहूं खाते हो, गेहूं का आटा खाते हो, कि किसने उगाया था, कौन किसान उगाया था वो चावल को पता है आपको? आपको तो पता है कि एक ब्रांड का चावल आपने खाया, पर पता है कि वो चावल को उगाया किसने था? आपने तो पैसे में चावल को खरीद लिया, बट उसको उगाया किसने था आपको नहीं पता। आपके लिए पूरा समाज काम कर रहा है दोस्तों, आपके लिए पूरा समाज काम कर रहा है। कपड़ा कहां से सिला हुआ आपको पता है? किसने सिला, किसने बनाया? हाँ, हमने पहना। हाँ, ये पेन, ये पेन किसने बनाया, कितने कारीगर लगे होंगे, आपको पता है वो कारीगर का नाम, कि इसको बनाने में कितनी मेहनत लगा होगा? नहीं पता है। तो वैसा ही आपको भी समाज के लिए काम करना ही चाहिए, लोगों की हेल्प करते चले जाना है। मेरी फीस आप आज से ही दे सकते हो। आपके घर में जो भी बचा हुआ है, चावल बचा है तो थोड़ा सा सब्जी बनवा लो, फ्राई करवा लो, दो आलू काटे फ्राई कर ले। दोस्तों मैं बता रहा हूँ, लोग इसी चीज़ के लिए तरस रहे हैं, उनको दो वक्त की रोटी, दो वक्त का चावल नहीं मिल रहे हैं। तो आप उठाओ, झिल्ली में थोड़ा सा निकालो, लो और किसी को दे के आ जाओ। बेमतलब का किसी का कोई देखना नहीं, करना नहीं, जो हमारे पास, हम जो हेल्प कर सकते हैं लोगों की हेल्प करते रहो। आपको बता रहा हूँ, आप कहीं दो साल तीन साल ये काम अपने प्रैक्टिस, अपने भीतर ये चीज़ लेके आते हैं, डिसिप्लिन लेके आते हैं कि आप लोगों की मदद कर रहे हैं, तो लाइफ में जो प्रॉब्लम है, जो दुविधा है, जो आपका जॉब नहीं लग रहा है, आपका कुछ प्रॉब्लम है, लोग कहीं कैमरा लगाते हो पैसा नहीं आता है, ये सब प्रॉब्लम धीरे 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 सॉल्व हो जाता है। बोलते हैं कि कर भला तो हो भला। जब भी आप किसी की मदद करते हैं ना, कहीं ना कहीं आपके लिए भी कहीं ना कहीं पॉइंट जुड़ता चले। को मेरे पूरी फैमिली को रोज लोगों की मदद करना है। देखोगे दोस्तों, जब आपके अंदर ये भावना जब आ जाएगा तो आप कितने और भी ज़्यादा खिल जाएंगे, क्योंकि जिसके अंदर ये हेल्पिंग नेचर रहता है और जिसके अंदर धार्मिकता रहती है, आपको मंदिर भी जाना चाहिए। जितने भी फैमिली है जो वीडियो देख रहे हैं तो सुनिए, बिल्कुल आप कभी ना कभी हफ्ते में दस दिन में एक बार आपको मंदिर जाना चाहिए, हो सके तो रोज घर में पूजा करना चाहिए। इससे क्या होता है कि आपका जो माइंड है ना एकदम ही शार्प बना रहता है। जब भी देखे होंगे आप लोग दिल भर, दिन भर में गाली गलौज करते ही रहते होंगे, ठीक है, कैमरे काम कर रहे हो, कुछ कर रहे हो तो टेंशन रहता है, गाली गलौज करते ही रहते हो। बट जब आप मंदिर जाते हो, जब आप मंदिर में जाते हो तो आपका मन इतना शांत हो जाता है, गाली गलौज उल्टी सीधी बातों के बारे में सोचता ही नहीं। तो आपकी जो पर्सनालिटी है ना उसको पॉलिश करता है मंदिर, ठीक है। एक सुपर पावर होता है जो हमारे माइंड को एकदम ही शांत बनाता है। तो लोगों को तो खुशी और शांति तो चाहिए।
ठीक है, इतना पैसा कमाने, सिर्फ पैसा कमाने से ही खुशियाँ और शांति ये सब नहीं मिलने वाली। ठीक है, सिर्फ पैसा कमाने से तो बिल्कुल भी पॉसिबल ही नहीं है दोस्त कि आप सिर्फ पैसा कमा रहे हो। आप दुआएं कमाओ, दुआएं कमाओ, दुआएं कमाओ, जितना मदद हो सके, जैसा भी। बहुत ज़्यादा जरूरी नहीं कि आप बहुत रेस्टोरेंट में जाओ और अलग से बंधवाओ। जब भी आप रेस्टोरेंट जा रहे हो, कुछ बच रहा है उसको आपके दिमाग में होना चाहिए, तुरंत उसको पार्सल कराओ। घर में खाना खा रहे, कुछ बच गया, दो रोटी बच गया, तुरंत निकल जाओ, किसी को दे के आ जाओ। आपके घर में नीचे कोई होगा उसको दे दो, किसी को भी दे दो, बट आपका चीजें खराब नहीं जानी चाहिए। और आपके मन में हमेशा एक थॉट बने रहना चाहिए कि किसी ना किसी की मदद करना है। तो या, याद रखना, जब भी आप ये काम करते जाओगे, करते जाओगे, करते जाओगे, आपके अंदर में इतना अच्छा आदमी का जन्म हो जाएगा दोस्तों कि आप ये CCTV camera क्या, दुनिया का कोई भी काम करो, आईएएस का तैयारी करो, आईपीएस की तैयारी करो, क्रिकेटर बनने की कोशिश करो, जो बनना चाहोगे बन जाओगे। पता है ना कि सिर्फ पैसों से, सिर्फ अपने परिवार से, सिर्फ अपने समाज से कुछ नहीं किया जा सकता। चारों तरफ से दुआएं काम करनी चाहिए, तब एक बच्चा आईएएस बनता है, तब एक बच्चा, आपको लगता है कि एकदम पढ़ाई करने से ही आईएएस बनते बनते? ऐसे तो कई लोग हैं जो बहुत पढ़ाई करते हैं, ऐसे तो बहुत लोग हैं जो बहुत क्रिकेट खेलते हैं, ऐसे समझे। तो अपने लक को फेवर करने के लिए, अपने लक अपने लिए काम करे, इसलिए हमें बिल्कुल मंदिर, अध्यात्म को तो अपनाना ही चाहिए। ऐसा नहीं कि माला वाला पहन के बैठ गया, ऐसा नहीं बोल रहा हूं मैं। अध्यात्म को अपनाना चाहिए, कहीं ना कहीं मंदिर आपको जाने जाते रहना चाहिए, जिससे कि आप ना किसी के बारे में गलत नहीं सोच सकते। कोई आपका सरल कोई दोस्त हो, कुछ हो, तो उसकी उसका फायदा उठा लूं, कुछ कर लूं, ये सब आपके दिमाग में नहीं आएगा। कभी भी आप किसी को धोखा नहीं देते। तो आप जब भी आध्यात्म हो और हेल्पिंग का एक नेचर होगा ना, तो हमेशा आपके चारों तरफ आपके दोस्त होंगे। आप जहां आप मान के चलो कि कहीं बेंगलोर गए, पुणे गए, कहीं भी जाओगे ना, आप मदद करते जाओ, मदद करते जाओ, चारों तरफ। जब भी आप फंसोगे, अचानक से आपको पता चलेगा किसी ने मदद आपका किया और वहां से आप निकल गए। ये ऐसा होता है दोस्तों, दुआएं काम करती है, इसका प्रैक्टिस करो। आया समझ में? सिर्फ पैसे के पीछे, सिर्फ कैमरा सीखने के पीछे ये दस क्लास थोड़ी है क्या? दस क्लास में खत्म हो जाएगा क्या काम? अरे मेरा तो काम दिन भर वीडियो बनाने का है, मेरे को मदद करने की आदत है, दिन भर मदद करते रहूंगा आपकी, और आपकी मदद करते करते कहीं ना कहीं भगवान मेरी भी मदद करेगा, हंड्रेड परसेंट लिख के ले लो आप।
ऐसा आपका मदद, आपकी ये सब चीज़ें खराब नहीं जाने वाली। आपके बच्चे इतने अच्छे अच्छे जगह प्लेस होंगे, कहीं आप अच्छा नेचर, अच्छा हेल्पिंग नेचर करते जाओगे तो पैसा ही नहीं, आपको हर एक चीज़, हर एक चीज़ मिलेगा। आपका परिवार के साथ आपका खुशी बना रहेगा, आप बहुत ज़्यादा तरक्की करोगे। और हमेशा याद रखना, देख, देखना आप अंबानी जी, अमिताभ बच्चन, सचिन तेंदुलकर, हाँ हमारे मोदी जी यार पूरे इंडिया में राम राज्य खड़ा कर दिए। उनको क्या जरूरत था, क्या जरूरत है मेडिटेशन करने का, दो दो घंटे का, दो दो घंटे का मेडिटेशन करते हैं मोदी जी। हाँ आप और मैं ये सब चीज़ों को नहीं जानते हैं। जो बड़े बड़े लोग हैं उनको पता है कि धार्मिकता कितनी जरूरी है, अध्यात्म कितना जरूरी है, एक अच्छा नेचर, एक अच्छा लोगों की मदद करने की आदत कितनी अच्छी है। पता है आपको, पता है इसकी सलमान खान, शाहरुख खान, अब हमको लगता है कि इन लोग बहुत खराब है, बहुत, बहुत अजीब लोग हैं, बट इनका एक पार्ट है। पता है इन लोग क्या क्या लोगों की मदद करते हैं, कहाँ कहाँ पे लोगों की मदद करते हैं, आपको नहीं पता है। अंबानी जी डेली लोगों को खाना खिलाते हैं, आपके अमिताभ बच्चन, आपके मोदी जी, दिन भर मोदी जी के पास क्या है यार, ना परिवार है ना कुछ है, वो तो सिर्फ हमारे लिए काम कर रहे हैं। तो सोचो उसको, उनको भगवान ने कहाँ रखा है। जो लोगों के बारे में सोचता है ना, तो याद रखना दोस्तों, भगवान उसके बारे में सोचता है। और भगवान जब किसी के बारे में सोच लिया ना, फिर वो अंबानी अदानी कुछ नहीं, कहीं भी आप चले जाओगे, कितने भी बड़े शिखर में, कितने भी बड़े पोस्ट में आप चले जाओगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो हमेशा अध्यात्म और हमेशा हेल्पिंग नेचर को, हेल्पिंग हैंड्स को हमेशा हाथ सामने रखना दोस्तों। जब भी कोई, जब भी कोई मदद मांगने आपके पास आए या आपको लगे, तुरंत उसकी मदद करना है, पूछना नहीं है कि आप खाना खाओगे क्या, पूछना नहीं है। कोई नहीं बोलता है यार कि मेरे को खाना खाना है। आप जैसे ट्रेन में जाते हो, कोई अटेंडर है जिसके पास खाना नहीं है, नहीं मांगते उन लोग आपके पास खाना बचाएगा, ये बचाएगा, आपके पास बचा है तुरंत ले जा भैया ये आपके लिए। अरे देखना इतना खुश हो जाएगा यार वो। अभी मैं बीच में बता रहा हूँ, मैं एक ट्रेन से आ रहा था, मैंने बिरयानी ऑर्डर किया था, तो आधा बिरयानी मैंने खाया था और आधा बिरयानी बच गया था। और मैं हमेशा चम्मच से निकालता हूँ, है ना, झूठा नहीं करता हूँ खाने को। तो आधा बच गया था, मैं तुरंत उस अटेंडर को ले जाके दिया खाना। वो इतना खुश, मेरे को शर्म आ रहा था कि मैं कैसे आधा बिरयानी को दूंगा, वो इतना खुश हो गया पता है। फिर बाद में जब हम लोग बाहर निकले, कोई स्टेशन आया था तो बाहर निकले तो इतना खुश होके मिला, भैया धन्यवाद, बहुत अच्छा था बिरयानी करके। और जैसे ही मेरा स्टेशन, मैं बोला उनको मैं फलाने स्टेशन में उतरने वाला हूँ, दस मिनट पहले मेरे पास आके मेरा बैग को नीचे निकाल के गया। यानी लोग, जब आप लोगों की मदद करते हो ना, अचानक से पूरी कायनात आपकी मदद करने लगती है। तो फिर ये CCTV camera क्या है?
ठीक है, तो हमेशा लोगों की मदद करते रहो और हमारे वीडियो को देखते रहो। चलिए मैं बताता हूं क्लास टू में कि CCTV camera कितने प्रकार के होते हैं और क्या-क्या टूल आपको जरूरत है। दोस्तों टेक्नोलॉजी के अकॉर्डिंग CCTV कैमरे को हम तीन भागों में बांट सकते हैं, analog camera, HD camera और IP camera. कहीं आप पहले से काम करते हो या काम करने वाले हैं, कहीं आप पहले से काम करते हो तो आपको पता होगा मार्केट में सिर्फ और सिर्फ ये तीन टेक्नोलॉजी के बारे में ही सुनने मिलता है। यार मेरे यहाँ चार HD camera लगा दो, चार IP camera लगा दो, या मेरे यहाँ पुराना एनाल-, analog डीवीआर लगा हुआ है, यार मुझे analog camera लगाना है, एक दो कैमरा जुगाड़ दो यार, पुराना कैमरा जो मैं analog डीवीआर पे लगा सकूं। तो आपके डीवीआर भी analog टेक्नोलॉजी पे आते थे पहले, अब HD वाले डीवीआर आते हैं और IP वाले एनवीआर आते हैं। तो analog कैमरे बहुत पहले आते थे। analog कैमरों की जो क्लैरिटी है उसको हम टीवीएल में नापते थे। किसमें नापते थे? टीवीएल, टीवी वीडियो लाइन, छह छह सौ टीवीएल, सात सौ टीवीएल, हजार टीवीएल तक का हमने analog camera लगाया हुआ है। उसके बाद हजार टीवीएल के बाद आपका वन मेगापिक्सल कैमरा स्टार्ट हो जाता है। जो analog camera है वो 720p तक सपोर्ट करता था। analog camera है वो 720p तक सपोर्ट करता है। और HD camera, HD camera आपका 1080p से लेके 1920p तक सपोर्ट करता है। hd camera, HD camera एक प्रकार का आपका analog camera है। hd camera एक प्रकार से आपका analog camera ही है, आया समझ में? बट इसमें कुछ खूबी है जो IP कैमरे की कुछ चीजों को ये सपोर्ट करता है, यानी कि मेगापिक्सल्स को hd camera सपोर्ट करता है। बट ये एक्चुअल में ये analog camera ही है, प्योर hd camera सिर्फ और सिर्फ IP camera ही होता है। क्यों? क्योंकि आपको 4K वीडियो, 8K वीडियो, ये सब के कैमरे सिर्फ IP कैमरे में देखने मिलेंगे। HD कैमरे में आपको HD कैमरे की जो क्लैरिटी है उसको हम 1 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल, 4 मेगापिक्सल, 2.4 मेगापिक्सल जो cp plus में आता है, hikvision में dahua, dahua में जो 2.4 मेगापिक्सल का आता है, hikvision में 2 मेगापिक्सल, 4 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल तक का HD camera अवेलेबल है मार्केट में। कहीं आप कैमरा लगाते हो तो आपको पता होगा, या कैमरा लगाने वाले हैं तो मैं आपको बता रहा हूं HD camera आपका 1 से लेकर 8 मेगापिक्सल तक नॉर्मली आपको किसी भी दुकान में ऑनलाइन में मिल जाता है। और ये IP camera, IP camera kya hota hai दोस्तों? IP का जो फुल फॉर्म होता है वो है इंटरनेट प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल का मतलब आपको पता होगा, अभी कोरोना के टाइम में कोरोना का प्रोटोकॉल था, ठीक है। कोरोना का प्रोटोकॉल क्या था, क्या होता है? Set of rules, set of जो रूल्स होते हैं उनको हम प्रोटोकॉल बोलते हैं। कोरोना का जो प्रोटोकॉल था दो गज की दूरी, हैंड को सैनिटाइज करना और मास्क लगाना, ठीक है। तो ये कोरोना का प्रोटोकॉल था। वैसे ही इंटरनेट का भी प्रोटोकॉल होता है, यानी इंटरनेट पे आप कोई कैमरा ऐड करते या नेटवर्क में कोई कैमरा ऐड करेंगे तो उसके रूल्स को फॉलो करना चाहिए। वो कैमरा HD कैमरे को आप नेटवर्क में नहीं लगा सकते, बट IP कैमरे, एक सिंगल कैमरे को कहीं आपको किसी नेटवर्क में फीड करना है तब आपको IP कैमरे का जरूरत होता है। IP कैमरे में भी बहुत प्रकार के कैमरे आते हैं। अब मैं जो बता रहा था टाइप्स ऑफ कैमरे, ये तो टेक्नोलॉजी हो गया। analog camera, HD camera और IP कैमरा, आपको समझ में आया होगा। analog कैमरा सस्ता होता है, HD कैमरा उससे महंगा होता है और IP कैमरा उससे महंगा होता है। analog कैमरा आपका टीवीएल में आता है, यानी मान के चलो ये 400 टीवीएल, 600 टीवीएल, 800 टीवीएल, 1000 टीवीएल तक का आपका ये analog कैमरा आता है। HD कैमरे में मेगापिक्सल से 8 मेगापिक्सल तक अवेलेबल है और IP कैमरे में आपका 1 मेगापिक्सल से भी 16 मेगापिक्सल तक के कैमरे अभी मार्केट में अवेलेबल है। फ्यूचर में और भी आने वाले हैं, मैं उसके बारे में भी आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। अब ये तो हो गया टेक्नोलॉजी के बारे में, बट इनमें जैसे analog कैमरा है, इनमें बहुत प्रकार के कैमरे आते हैं, ठीक है, चाहे analog हो, चाहे HD हो, चाहे IP हो, सब में बहुत प्रकार के कैमरे आते हैं। जैसे analog में जैसे एक कैमरा आता है डोम कैमरा, गुंबद की तरह होता है, देखिए आपको फोटो दिख रहा होगा, गुंबद की तरह होता है, इसीलिए इसे डोम कैमरा कहते हैं। डोम कैमरे का नाम ही इसीलिए पड़ा है क्योंकि ये गुंबद के जैसा होता है और डोम कैमरे के नाम से आपको समझ में आ रहा है कि ये इंडोर कैमरा होता है, ठीक है। इंडोर में आपको लगाना है, मान के चलो जहां पानी बरसात नहीं आता है और अंदर में लगाते हैं, वहां पे आपको डोम कैमरा लगाना चाहिए, बहुत ही खूबसूरत दिखता है। इंटीरियर, इंटीरियर के हिसाब से भी डोम कैमरा को, और कोई ऐसा कोई स्पेशल कारण नहीं है कि अंदर लगाने का, गुंबद का आकार का है और इसका प्राइस 100-200 रुपया आपके बुलेट से कम होता है। जो एक बुलेट कैमरा होता है उससे 100-200 रुपया कम ही है। डोम कैमरा आपको analog में भी मिलेगा, आपको HD कैमरे में भी मिलेगा और IP कैमरे में भी मिलेगा, ठीक है। एक यार एक 2 मेगापिक्सल का एक डोम कैमरा दे दो तो IP का, IP का 2 मेगापिक्सल का डोम कैमरा दे दो, या HD का भी है दो कैमरा, cp plus का 2 मेगापिक्सल का 2.4 मेगापिक्सल का एक डोम कैमरा दे दो, या analog का 600 टीवीएल का एक डोम कैमरा दे दो। आया समझ में आपको बातें कैसे करना है CCTV कैमरा का, वो मैं बता रहा हूं आपको। एक कैमरा होता है आपका बुलेट कैमरा, एकदम ही कॉमन चीजें मैं आपको बता रहा हूं जो मार्केट में बात होता है, ठीक है। डोम कैमरे के बारे में आपको हमेशा सुनने मिलेगा और बुलेट कैमरे के बारे में। बाकी सब जो मैं आगे बताऊंगा कैमरे के बारे में, उसके बारे में थोड़ा कम सुनने मिलेगा, उसके बारे में थोड़ा कम आप यूज कर पाओगे। बट नॉर्मली आप जो काम चालू कर रहे हो या जो पहले से कर रहे हो तो उसमें आप डोम और बुलेट को ही मेनली यूज करते हो, ठीक है। बुलेट कैमरा क्या होता है, बुलेट के जैसे लंबा होता है, ठीक है। बुलेट कैसा होता है आपका, गोली कैसा होता है, लंबा सा होता है ना, वैसे आपका बुलेट कैमरा है, बुलेट कैमरा आपका वाटरप्रूफ होता है और डस्ट प्रूफ होता है, यानी कि पानी बरसात में आपको आप इस बुलेट कैमरे को लगा सकते हैं। इसकी खासियत ही यही है कि ये पानी में भी खराब नहीं होता है और लॉन्ग लास्टिंग होता है। डोम कैमरे से 100-200 रुपये ज्यादा पड़ता है आपका बुलेट कैमरा। वैसी बुलेट कैमरा आपका analog कैमरे में भी आता था, HD कैमरे में भी आता है और IP कैमरे में भी आता है। आया समझ में? और एक कैमरा है उसको हम बोलते हैं पीटीजेड कैमरा। इसके बारे में भी आप नॉर्मली आप सुनोगे। PTZ camera, pan tilt zoom. Pan का मतलब क्या होता है? ये हो गया पेन, ये हो गया आपका टिल्ट और ये हो गया आपका जूम। यानी चारों तरफ जो घूमता है उसको हम पेन बोलते हैं। टी, टी का मतलब टिल्ट, नीचे ऊपर जो होता है उसको हम टिल्ट बोलते हैं। जूम, जूम करके देखते हैं। यानी कोई एक ऐसा कैमरा, यानी कोई एक ऐसा कैमरा जिसको हम चारों तरफ रोटेट करके देख सकते हैं, ऊपर नीचे रोटेट करके देख सकते हैं और फुटेज को जूम करके देख सकते हैं। ऐसी खासियत जिस कैमरे में होता है ना उसको हम पीटीजेड कैमरा कहते हैं। फोटो आ रहा होगा आपको पीटीजेड कैमरे का। तो पीटीजेड कैमरा भी इंडोर होता है और आउटडोर होता है। मेनली पीटीजेड कैमरा आउटडोर ही होता है। analog में भी आपका पीटीजेड कैमरा आता है, आता था। एच, हमने analog में भी बहुत सारे पीटीजेड कैमरा प्लांट में लगाया है। HD कैमरे में भी आपका पीटीजेड कैमरा आता है और IP कैमरे में भी आपका पीटीजेड कैमरा आता है। तो ये जो टेक्नोलॉजी जो मैं समझा रहा हूं आपको, ये यूट्यूब में और कोई नहीं समझाएगा, ठीक है, इस टाइप से कोई नहीं समझाएगा। ये मैं मेरा 15 साल का एक्सपीरियंस मैं आपको दे रहा हूं दोस्तों। तो बिल्कुल भी वीडियो को कमती मत आंकना, थोड़ा सा भी कमजोर मत देखना। जो मैं कंटेंट आपको समझा रहा हूं ये 15-15 साल का पूरा एक्सपीरियंस मैं अपने वीडियो में आपको सब इतना इजीली तरीके से समझा रहा हूं। तो बिल्कुल भी इसको इग्नोर मत करना, छोटी छोटी स्किप मत करना वीडियो को। वीडियो में धीरे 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 आप वीडियो को देखते चले जाएं, आपको बहुत मजा आने वाला है। तो आप समझे पीटीजेड कैमरा, पीटीजेड कैमरे को हम आउटर साइड में लगाते हैं। मान के चलो बहुत बड़ा क्रेशर है, बहुत बड़ा एयरपोर्ट है, एयरपोर्ट में हम लगाते हैं, रेलवे स्टेशनों में आपने देखा होगा, ट्रैफिक सिग्नलों में आपने पीटीजेड कैमरे को देखा होगा जहां पे आप पीटीजेड लगा सकते हैं। बड़े-बड़े खेत में आप, जैसे फार्म हाउस है कोई बड़ा सा, वहां पे आप लगा सकते हैं, चारों तरफ रोटेट करके देख सकते हैं, नीचे ऊपर करके देख सकते हैं और जूम करके देख सकते हैं। इसमें पीटीजेड कैमरे में आप एक-एक किलोमीटर को जूम करके देख सकते हैं। पीटीजेड कैमरे में ऐसी ऐसी खासियत है जिससे कि थ्रू आप एक-एक किलोमीटर, दो-दो किलोमीटर जूम करके आप यदि क्लियर फुटेज वहां का ले सकते हो। पीटीजेड कैमरे को बहुत बड़े-बड़े जगहों में लगाया जाता है। ये एक-एक कैमरा बहुत महंगा आता है, पंद्रह पंद्रह बीस बीस हजार, तीस तीस हजार, चालीस चालीस हजार, पचास पचास हजार मेगापिक्सल और स्पेसिफिकेशन के ऊपर डिपेंड करता है पीटीजेड कैमरा। पीटीजेड कैमरा अपने आप में बहुत महंगा होता है, चाहे वो analog का हो, चाहे HD का हो, चाहे IP का हो। नॉर्मली घरों में, ऑफिस में, आपके ज्वेलरी शॉप में, दुकानों में, इधर उधर, आपके हॉस्पिटल में नॉर्मली आपके डोम कैमरे और बुलेट कैमरे ही लगते हैं।
ठीक है। जो आप लोग नए समझ रहे हो, जो जो लोग नए हैं, जो नए अपना CCTV कैमरे का काम चालू कर रहे हैं या बिगिनर है, उनको मैं बता रहा हूं डोम और बुलेट के बारे में ज्यादा फोकस करो, ठीक है। डोम कैमरे और बुलेट कैमरे ही एक्चुअल में लगते हैं। पीटीजेड कैमरा बहुत, मैंने 15 साल के कैरियर में 15-20 बार लगाया होऊंगा पीटीजेड कैमरा, ज्यादा नहीं लगाया, ठीक है, क्योंकि उतना रिक्वायरमेंट आता ही नहीं, वो तो बहुत बड़े बड़े जगहों में ही लगता है। अभी जैसे मैं बीच में एक वीडियो डाला था, प्लांट में मैंने इंस्टॉल किया था IP camera, ठीक है, IP कैमरे का पूरा सेटअप किया था, तो उसमें मैंने पीटीजेड कैमरा इंस्टॉल किया था, तो मैंने दिखाया था कि पीटीजेड में क्या-क्या सेटिंग हम कर सकते हैं। तो ये हुआ। एक कैमरा आता है सी माउंट कैमरा, एक कैमरा आता है C mount camera. C mount camera आप इसको देख सकते हैं, इसमें लेंस लगा रहता है, ये हीट को, ठंडक को और बरसात को, हर एक चीज को झेल सकता है। मेनली क्या होता है, जब मान के चलो बड़े-बड़े प्लांट में जब लोहा पिघलता है या बहुत ज्यादा हीट होता है, तो वहां पे सी माउंट कैमरे को देखा जाता है, सी माउंट कैमरे ही लगाया जाता है, ताकि वो यही एक ऐसे कैमरे जिनको बड़े-बड़े प्लांट में अंदर अंदर लगाया जाता है, जिससे कि लोहा पिघल रहे कि नहीं उसका रीडिंग देखने के लिए जूम करके, यानी दूर दूर में आप कैमरा लगा के एकदम ही फोकस, जो ऑब्जेक्ट आपको देखना है उस ऑब्जेक्ट पे फोकस करके आप कैमरे को देख सकते हैं। इसमें अलग से लेंस लगता है, आप अपने अकॉर्डिंग जैसा आपकी रिक्वायरमेंट है वैसा लेंस आप इसमें यूज कर सकते हैं। ये analog में भी अवेलेबल था, ये HD में भी अवेलेबल है और ये IP में भी अवेलेबल है दोस्तों। Dome camera, bullet camera, PTZ camera, C mount camera सभी में अवेलेबल है, ठीक है। analog में एक स्पेशल था डे विजन कैमरा, जो सिर्फ डे में काम करता था, नाइट में काम नहीं करता था। analog में ऐसे कैमरे आते थे डे विजन कैमरा। हमने पहले डे, डे विजन कैमरे से ही स्टार्ट किया था। उसके बाद आईआर रेज वाले कैमरे आए, आपको दिख रहा होगा फोटो, आईआर रेज वाले कैमरे आए जो रात को, रात के अंधेरे में भी क्लियर दिखता था, बट वो दिखता था ब्लैक एंड व्हाइट। analog में डे विजन कैमरे और आईआर कैमरे आते थे। डे विजन का मतलब सिर्फ जब तक लाइट है, जब तक उजाला है रूम में, तब तक दिखता है, उसको हम डे विजन कैमरे बोलते थे। और आईआर कैमरे, आईआर रेज के थ्रू जो कैमरा चलता है, आईआर रेज लगे रहते हैं, आपको दिख रहा होगा वीडियो कैमरे में, वीडियो में फुटेज। आईआर के थ्रू अंधेरे में भी चीजें दिखने लगी थी, बट वो ब्लैक एंड व्हाइट था। HD में आपको डे विजन कैमरे फिलहाल अभी नहीं आते, आपको डायरेक्ट नाइट विजन कैमरे ही HD में देखने मिलेंगे। HD में आपको आजकल जो नए कैमरे आए हैं, आईआर, व्हाइट एलईडी वाले जो कैमरे आए हैं, गार्ड सीरीज वाले कलर कैमरे, यानी कि आपको रात में भी अब ब्लैक एंड व्हाइट की जगह कलर व्यू मिलने वाला है। ये आपके सामने है गार्ड सीरीज के कैमरे। ये आपको cp plus में अवेलेबल है, dahua में अवेलेबल है, मैक्सिमम सभी कंपनियों में, जितनी भी इंडिया में कंपनियां हैं, बाहर में कंपनियां हैं, सब में ये नया टेक्नोलॉजी है जो रात में भी अभी नया आया है और भी इंप्लीमेंट होगा तो अभी उतना ज़्यादा सक्सेस नहीं है, ठीक है। कलर वाले कैमरे उतने ज़्यादा अभी सक्सेस नहीं है, बट आने वाले समय में हो, हो सकता है छः महीना एक साल में बहुत ही अच्छा इंप्रूवमेंट और भी आ जाए। बट दे लेटेस्ट जो कैमरा है अभी वो गार्ड सीरीज कैमरा है। HD कैमरे का दे latest camera guard series camera है, ठीक है। तो HD कैमरे में भी C mount, PTZ, bullet, dome सब आता था। analog में बताया मैं डिवीजन और आईआर, HD में आपका आईआर कैमरा और कलर वाले कैमरे, गार्ड सीरीज के कैमरे भी HD में आते हैं। IP में भी आपका नाइट विजन कैमरा यानी आईआर रेज से चलने वाले कैमरे जो रात में आपको ब्लैक एंड व्हाइट फुटेज दिखाते हैं, और IP में भी, IP में भी आपका कलर कैमरे अवेलेबल है। IP में भी आपको एक दो तीन चार पाँच छः आठ मेगापिक्सल, सोलह मेगापिक्सल तक का कैमरा अवेलेबल है। IP कैमरे को अलग से आपको समझने की, दोस्तों मैं आपको analog, HD और IP कैमरे में सबसे बड़ा डिफरेंस आपको बताने जा रहा हूं। कि आप प्रो सीरीज के भी CCTV camera इंस्टॉलर है तो भी ये जानकारी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और बिगिनर लोग के लिए तो ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्त। तो analog, HD और IP कैमरे में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जैसे analog में भी डोम कैमरा आता है, HD कैमरे में भी बुलेट कैमरा आता है, और IP कैमरे में भी dome, bullet, PTZ, C mount आता है, और IP कैमरे में और भी बहुत सारे कैमरे आते हैं, आगे देखने को मिलेगा आपको। analog, HD और IP में चार कैमरे तो मिलेंगे आपको, डोम, पीटीजेड, सी माउंट और बुलेट। बट analog कैमरे, डोम कैमरे को, बुलेट कैमरे को रिकॉर्ड करने के लिए आपको डीवीआर की जरूरत है। किस चीज की जरूरत है? DVR, digital video recorder. Analog कैमरे को रिकॉर्ड करने के लिए आपको analog डीवीआर की जरूरत है। HD कैमरे को रिकॉर्ड करने के लिए आपको HD डीवीआर की जरूरत, यानी कि आपको analog camera, डोम कैमरा लगाना है, बुलेट कैमरा लगाना है, तो कैमरा लगाने से भर से नहीं होगा, आपको इसको रिकॉर्ड भी तो करना है। रिकॉर्ड करने के लिए आपको डीवीआर की जरूरत है, और HD कैमरों के लिए HD डीवीआर के लिए HD डीवीआर की जरूरत है, analog कैमरों के लिए analog डीवीआर की जरूरत है। मान के चलो चार पोर्ट, चार पोर्ट का आपका डीवीआर है, तो इसमें चार कैमरे आप लगा सकते हो। एक डोम कैमरा लगा लो, एक बुलेट कैमरा लगा लो, एक पीटीजेड कैमरा लगा लो और एक सी माउंट कैमरा लगा लो। बट आपको डीवीआर तो लगाना ही पड़ेगा इन कैमरों के लिए, analog कैमरे के लिए, HD कैमरे के लिए। IP कैमरे के लिए आपको किसी भी प्रकार की ना एनवीआर लगाने की जरूरत है, ना डीवीआर लगाने की जरूरत है। बट IP कैमरे के लिए नॉर्मली एनवीआर को लगाया जाता है।
हेलो, आया समझ में? IP camera installation करने के लिए कहीं IP कैमरे का बुलेट, बुलेट, डोम और पीटीजेड आपको लगाना है किसी जगह और रिकॉर्ड करना है, वहां पे आपको एनवीआर की जरूरत है। बट ऐसा जरूरी नहीं है, कहीं एक डोम कैमरा आपके पास अवेलेबल है IP कैमरे का, तो सिंपल एक डोम कैमरे में ही आप मेमोरी कार्ड से रिकॉर्ड कर सकते हो। एक सिंपल डोम कैमरे को अपने मोबाइल पे ऑनलाइन करके देख सकते हो। एक सिंपल बुलेट कैमरे में भी आप सिम लगा के, सिम लगा के या इंटरनेट केबल के थ्रू आप इसको ऑनलाइन कर सकते हो और इसमें मेमोरी कार्ड के थ्रू रिकॉर्डिंग होगा और आपके मोबाइल पे लाइव दिखेगा। बट analog कैमरे को, HD कैमरे को कहीं आपको मोबाइल पे लाइव देखना है तो आपको डीवीआर की जरूरत होती है, कहीं रिकॉर्ड करना है तो आपको डीवीआर की जरूरत होती है। IP कैमरे में ये पॉसिबल है कि हम विदाउट एनवीआर भी IP camera install कर सकते हैं हमारे एग्जिस्टिंग नेटवर्क में। मान के चलो हमारे एक इंटरनेट का राउटर लगा हुआ है, तुरंत हम मार्केट से एक मेमोरी कार्ड वाला IP camera, डोम कैमरा लेके आएंगे या बुलेट कैमरा या पीटीजेड कैमरा या सी माउंट कैमरा, जो कैमरा आपको लेके आना है मेमोरी कार्ड वाला कैमरा लेके आओ और आप अपने ही नेटवर्क में इंस्टॉल कर लो और अपने उसको ऑनलाइन करके अपने मोबाइल पे बहुत ही कम समय में अपने मोबाइल पे ऑनलाइन देख लो। बट ये चीज पॉसिबल है IP कैमरे में। IP कैमरे में आपको एनवीआर की जरूरत नहीं है। कहीं एक दो कैमरा आपको लगाना है तो आप ऐसी नेटवर्क में लगा सकते हो। क्यों? क्योंकि हर एक IP कैमरे का अपना इंडिविजुअल एक एक IP होता है। डीवीआर, डीवीआर वाले सेटअप में analog, analog और HD के सेटअप में अलग-अलग कैमरों का अलग-अलग IP कैम, IP एड्रेस नहीं होता है। ये पूरे सेट का एक ही IP होता है जो डीवीआर का IP होता है। इसके बारे में आने वाले तीसरे क्लास यानी नेक्स्ट जो क्लास आने वाला है उसमें मैं जबरदस्त टाइप का HD कैमरे के बारे में और analog कैमरे के बारे में installation का पूरा प्रैक्टिकल बताऊंगा और बहुत सारी चीजें आपको करके दिखाऊंगा, बहुत कैमरे इंस्टॉल करके दिखाऊंगा, अलग-अलग प्रकार के आरएनडी करके दिखाऊंगा HD और IP कैमरे में। कहीं वो तीसरा कैमरा तक, तीसरा क्लास तक भी आप देखोगे तो बहुत सारा चीज आप सीख के जाओगे। तो आपको समझ में आया, analog कैमरे को कहीं रिकॉर्ड करना है तो 100% आपको डीवीआर की जरूरत है, HD कैमरे को रिकॉर्ड करना है तो भी डीवीआर की जरूरत है, बट IP कैमरे को रिकॉर्ड करने के लिए एनवीआर की जरूरत है, बट 100% एनवीआर की जरूरत नहीं है। हम एक कैमरे में भी रिकॉर्ड कर सकते हैं इसमें मेमोरी कार्ड लगा के, क्योंकि IP कैमरे में मेमोरी कार्ड वाला कैमरा अवेलेबल होता है। तो हम किसी भी नेटवर्क में, जैसे मान के चलो हमारे घर में नेटवर्क लगा हुआ है, इंटरनेट लगा हुआ है, किसी भी नेटवर्क में कहीं भी जाके एक IP कैमरे को वहां पे इंस्टॉल, क्यों? क्योंकि ये IP बेस्ड कैमरा होता है, ये इंटरनेट प्रोटोकॉल को सपोर्ट करता है, यानी ये किसी भी नेटवर्क में कैमरा को आप लगा सकते हो और इसे लाइव कहीं से भी देख सकते हो और रिकॉर्ड भी कर सकते हो। तो ये खूबी है IP कैमरे में। तो कई लोग पूछते हैं कि HD कैमरे में IP कैमरे में क्या फर्क होता है, तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको क्या समझ में आया कि analog camera, HD camera और IP कैमरे में क्या-क्या फर्क होता है। नीचे कमेंट करके बताओ दोस्तों। कहीं आपने अभी तक वीडियो देख लिया है तो इसका आंसर आपके पास होना चाहिए। analog कैमरा समझ में आया, HD कैमरा समझ में आया, IP को अलग से समझने की जरूरत है दोस्तों। चलिए मैं IP को बहुत अच्छे से आपको समझाता हूं कि अकेले IP कैमरे के बारे में बताऊंगा तो 10 10 15 15 20 20 घंटे का वीडियो बन जाएगा तो भी खत्म नहीं होने वाला। कैमरा वैसे ही है, जितना आप IP कैमरा को समझोगे उतना नए नए प्रकार के IP कैमरे आते हैं। IP कैमरे में डोम, बुलेट, पीटीजेड, सी माउंट तो आते ही है। उसके बाद एक कैमरा आता है ANPR camera, automatic number plate reading camera, ठीक है। जब गाड़ी चल रही है ट्रैफिक सिग्नल के लिए यूज करने वाले कैमरे को ANPR कैमरा कहते हैं, यानी इससे आप व्हीकल के नंबर को सेव कर सकते हो और इसके थ्रू बहुत कुछ काम कर सकते हो। जैसे कि टोल प्लाजा में ANPR कैमरा लगा के आपका टोल टैक्स कट जाता है। ANPR कैमरे का ही टोल प्लाजा में यूज होता है। जैसे आप गाड़ी को लेके जाते हो आपका नंबर प्लेट रीड होता है और आपके फास्टैग से पैसा कट जाता है और आपके में स्मूथ सा मैसेज आता है कि पचास रुपये सौ रुपये कटा है। कहां से आता है? ANPR कैमरे के कारण। पहले क्यों नहीं होता था दोस्तों? क्योंकि पहले इस टाइप के कैमरे आते ही नहीं थे। अभी नए कैमरे आते हैं, IP कैमरे के कारण इतना संभावना बढ़ चुका है कि कहीं भी कुछ भी होता है। अभी जैसे कोरोना आया था, कोरोना के समय ये टेम्परेचर रीडिंग कैमरा आया था जिसको हम thermal vision कैमरा बोलते थे, यानी कि आपका टेम्परेचर 99 से ऊपर है या 98 से ऊपर है तो आपको हटा दिया जाता था, ठीक है। बुखार जिसको रहता था उसको हटा दिया जाता था, कोरोना में अंदर ही नहीं आने दिया जाता था। तो ये टेम्परेचर रीडिंग कैमरा जब आपकी रिक्वायरमेंट हो, जैसी आपकी रिक्वायरमेंट हो, IP कैमरे में वैसे कैमरे को हम डिजाइन कर सकते हैं। human counting कैमरा यानी लोगों को गिनने वाला कैमरा हम लगा सकते हैं, जिससे हमको पता चले कि मॉल में आज कितने लोग आए थे और कितने लोग गए थे। ना में कहीं कहीं झुंड में लोग नहीं रहना चाहिए, तो जहां पे लोग 2 से 3 लोग हो जाए वहां पे सायरन बज जाए, वहां पे मैसेज आ जाए, ये सब IP कैमरे में हम human counting कैमरे के थ्रू कर सकते हैं। IP कैमरे में ही आजकल जो धूम मचा के रखा है वो है वाईफाई कैमरा। IP के कारण तो पॉसिबल हुआ है, HD कैमरे के समय में कहां आता था इस टाइप के कैमरे ज्यादा? IP कैमरे में ही IP कैमरे का यूज कर करके आप किसी भी प्रकार का कैमरा बना सकते हो। तो बहुत सारे कैमरे, अभी तो मैं बहुत कम बता रहा हूं, बहुत सारे कैमरे आपको IP कैमरे में देखने मिलते हैं। IP कैमरे में वाईफाई कैमरे आजकल बहुत ही ज्यादा लेटेस्ट है, ठीक है। इसको मैं आगे आने वाले वीडियो में वाईफाई कैमरे का तो बहुत ही एक अलग ही सेशन है, ठीक है, वाईफाई कैमरों के बारे में। क्यों? क्योंकि आप लोग CCTV camera इंस्टॉल करने वाले हैं, यानी आपको जो जो प्रॉब्लम आने वाला है, जो जो प्रॉब्लम आपको आने वाला है, हर एक प्रॉब्लम के बारे में मैं कोई ना कोई वीडियो में किसी ना किसी जगह मैं बात करने वाला हूं, ठीक है। तो इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूं कि वीडियो को पूरा देखें। तो आपको analog कैमरे के बारे में समझ में आया, analog कैमरे में भी डोम, बुलेट, पीटीजेड और सी माउंट होता है। HD कैमरा भी समझ में आया, dome, bullet, PTZ, C mount होता है। बट IP कैमरे में, ठीक है, ये भी मेगापिक्सल को सपोर्ट करता है, HD भी मेगापिक्सल को सपोर्ट करता है। ANPR camera कहां से लाओगे, टेम्परेचर रीडिंग कैमरा कहां से लाओगे, human counting camera कहां से लाओगे, वाईफाई कैमरा कहां से लाओगे, ये सब IP कैमरे में डिसाइडेड है, ठीक है। IP कैमरे में ही ये सब पॉसिबल है। फॉरेस्ट में कैमरा लगता है, बहुत प्रकार के कैमरे, ये सब कैमरे के अलावा और भी बहुत सारे कैमरे रहते हैं जो आ, हमारे इंडियन आर्मीज वाले यूज करते हैं, हमारे डिफेंस वाले यूज करते हैं, पुलिस में भी बहुत अलग अलग प्रकार के कैमरे, आप जब भी जाओगे कुछ ना कुछ नया मिलेगा आपको। इसी में एक कैमरा है आपको fisheye camera, fish eye camera, ठीक है। ये एक कैमरे में ही तीन चार कैमरा लगा रहता है, जिससे कि चारों तरफ का व्यू आपको एक ही कैमरे में मिलता है। कई बार आप क्रिकेट देखे होंगे तो इस टाइप का व्यू आपने देखा होगा, ये fisheye कैमरे के थ्रू लिया जाता है। स्टेडियम का इस टाइप का व्यू आपको दिखा होगा, दिख रहा होगा, ये व्यू आपका fisheye कैमरे से लिया जाता है। तो fisheye कैमरा भी आपके IP कैमरे के अंडर पे ही आता है। आजकल ट्रेनों में भी fisheye कैमरा लगता है, जिस प्रकार का आपको फुटेज में दिख रहा है। तो ऐसे ही बहुत सारे कैमरे, अनंत टाइप के कैमरे आपके IP कैमरे में अवेलेबल है दोस्तों। जो आपको काम है वैसे हम IP कैमरे को डिजाइन करते हैं। वहां पे HD कैमरा और analog कैमरा यूज नहीं करते। HD camera, analog camera सिर्फ और सिर्फ सिक्योरिटी के लिए ही यूज होता है, बाकी IP कैमरा तो पूरा surveillance के लिए यूज होता है, ठीक है। कितने लोग आपके घर पे आए थे, कितने लोग, कितनी पब्लिक पूरे मॉल पे आई है, कितने लोग एयरपोर्ट से अभी निकले हैं, कितने लोग आए हैं, कितने मेल है, कितने फीमेल है, किसकी हाइट कितनी है, सात फीट के ऊपर के लोगों का पूरा डिटेल, ये सब चीजें आपको IP कैमरे में ही समझ में आएगा। मान के चलो आप कहीं भी जाते हो जहां IP कैमरा लगा हुआ है, आपका फेस रीड करके वहां पे डोर ओपन हो जाता है। HD कैमरा में ये सब पॉसिबल नहीं है, ठीक है। HD कैमरे सिर्फ डोम, बुलेट, पीटीजेड और सी माउंट को लगाओ और खुश रहो। मेरे हिसाब से डोम और बुलेट के बारे में आप ज़्यादा जानो ताकि आप नॉर्मल स्टार्टिंग में आप काम कर सको। उसके बाद काम करते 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 जब एक्सपीरियंस होगा अपने आप इन टाइप के कैमरों के बारे में आपको समझ में आ जाएगा। अब मैं नेक्स्ट जो वीडियो बनाऊंगा उसमें तो मैं HD कैमरे के बारे में पूरा installation का बताने वाला हूं, स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक हम कैसे कैमरा लगाते हैं, कैसे वायरिंग करते हैं, कैसे हम इंस्टॉल करते हैं, पूरा प्रैक्टिकल। अब इसके बाद जो भी वीडियो आएगा पूरा प्रैक्टिकल रहेगा दोस्तों।
तो ये दो वीडियो, पहला क्लास और दूसरा क्लास, पूरा वीडियो आप जब तक नहीं देखोगे तब तक आपका थ्योरी क्लियर नहीं होगा। कहीं आप इंटरव्यू में जाते हैं, आजकल तो बहुत सारी जगह CCTV camera इंजीनियर की जरूरत होती है, वहां पे इंटरव्यू लिया जाता है। तो ये सब चीजें आप जब आप बताओगे इंटरव्यू में ना, तो आपका जॉब सिलेक्शन की गारंटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। <clears throat> अब इसके बाद मैं ये बताता हूं कि कौन सा कौन सा टूल आपको रिक्वायरमेंट है CCTV कैमरे लगाने के लिए। दोस्तों, जब भी आप CCTV camera इंस्टॉल करने कहीं जाते हैं या सीखते हैं तो कुछ मेजर टूल्स की आपको रिक्वायरमेंट होती है। CCTV कैमरे इंस्टॉल करने के लिए HD कैमरे के लिए अलग टूल्स की ज़रूरत होती है और IP कैमरे के लिए अलग टूल की ज़रूरत होती है, बट कुछ टूल इन दोनों में कॉमन होते हैं, ठीक है। HD camera और analog camera जब भी आप इंस्टॉल करने जाएंगे तो आपके पास हैमर होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हैमर यानी हथौड़ी, जिसके थ्रू आप वायरिंग को काजू क्लिप के थ्रू ठोकोगे, ठीक है। हैमर आपके पास दो होने चाहिए, दो हैमर आपके बैग में हमेशा, दो हैमर आपके बैग में होने चाहिए। दूसरा है ड्रिल, हैमर ड्रिल आपके पास होना चाहिए और 18 इंच का फल्ला होना चाहिए, बड़ा वाला फल्ला, ताकि आप दीवार के आर पार कहीं वायर को करना चाहे तो ड्रिल डायरेक्ट दीवार पे ड्रिल आप मार सके और वायर को आगे रूम के उस पार भी ले जा सके, दीवार के उस पार भी आपको वायर कहीं करना है तो 18 इंच का फल्ला, बड़ा वाला फल्ला आता है, आपको फोटो में दिख रहा होगा, और एक 6 mm का फल्ला रहता है। जब हम कैमरे को इंस्टॉल करते हैं, कैमरे इंस्टॉल करते हैं तो कैमरे के लिए जब होल करते हैं कैमरे में स्क्रू कसने के लिए, तभी तो वो कैमरा वॉल माउंट होता है। वॉल माउंट करने के लिए जब स्क्रू कसते हैं उसके लिए हमें 6 mm का फल्ला लगता है, 6 mm का। उसके बाद हमें दो पेचकस की जरूरत है और एक टेस्टर की जरूरत है। हमेशा याद रखना, हैमर दो चाहिए, पेचकस दो चाहिए और एक है वायर कटर। वायर कटर भी आपको दो पीस हमेशा आप, आपके बैग में होना चाहिए। क्यों? क्योंकि हैमर भी कभी भी खराब हो जाता है, पेचकस कहीं घूम जाता है और कटर भी हमेशा खराब हो जाता है। वायर काटते काटते जब आप रहोगे तो वायर हमेशा कटर हमेशा खराब हो जाता है। तो स्पेयर में हमेशा एक नया कटर, एक नया पेचकस और एक नया हैमर हमेशा हमारे बैग में होना चाहिए, वरना कहीं हम जब काम करने जाएंगे तो कई बार हैमर घूम जाता है, कई बार पेचकस घूम जाता है, कई बार कटर खराब हो जाता है, तो वहां पे आपको प्रॉब्लम हो जाएगा कस्टमर के यहाँ। तो हमेशा आपके बैग में हैमर, पेचकस और वायर कटर दो दो होना चाहिए और एक ड्रिल आपके पास होना चाहिए, हैमरिंग ड्रिल, और 18 इंच का बड़ा फल्ला और 6 mm का एक फल्ला आपके पास हमेशा होना चाहिए। मल्टीमीटर आपके पास होना चाहिए। वायर में जब कंटिन्यूटी चेक करोगे, वायर कहीं बीच से ब्रेक होता है, जब आप मेंटेनेंस में जाओगे, जब वायर कटा रहेगा तो आपको कहीं चेक करना है, तो वहां पे मल्टीमीटर का यूज कैसे करेंगे मैं आने वाले वीडियो में HD कैमरे के installation की वीडियो में बताऊंगा। मल्टीमीटर का यूज हम अपने CCTV कैमरे के लिए कैसे करते हैं। एक आप खरीद सकते हैं वेस्ट बैग फॉर टूल, कमर में बांधने वाला एक बैग आता है जिसमें अलग अलग टूल लग जाता है, जो आपको फुटेज में दिख रहा होगा। जब आप इसको आप लगा के जब आप काम करते हो, छत पे सीलिंग में कहीं काम करना है तो सभी टूल को आप जेब में रखते हो, उससे अच्छा आप बैग में रखेंगे तो आप प्रो लेवल के इंस्टॉलर लगेंगे यार।
CCTV कैमरे का टूल किट है, इसको आप खरीद सकते हैं, वरना इसकी कोई जरूरत होती नहीं है। टूल किट को कहीं आप खरीदना चाहते, कई लोग खरीद लेते हैं, बट उतना ज्यादा कोई जरूरत होता नहीं है टूल किट का, ठीक है। बट टूल किट को भी कहीं आपको खरीदना है तो खरीद सकते हो। बट IP कैमरे का installation के लिए जब आप जाते हो, IP कैमरे के installation के लिए आप जाते हो तो ये हैमर, पेचकस, वायर कटर, मल्टीमीटर, वेस्ट लगेंगे HD कैमरे के installation के लिए। बट IP कैमरे के लिए आपको ये सामान तो लगेंगे ही, ठीक है, ये सामान तो पूरे लगेंगे, बट आपको एक्स्ट्रा दो सामान और लगेंगे। एक है पंचिंग टूल, जिससे कि आप आर जे फोर्टी फाइव का पंच करेंगे, और, और दूसरा लगेगा लैन टेस्टर। कहीं आपका लैन केबल, इंटरनेट केबल खराब हो जाता है, आपको पता होगा कि IP कैमरे के लिए हमेशा हम इंटरनेट केबल का यूज करते हैं और HD कैमरे के लिए हम थ्री प्लस वन केबल का यूज करते हैं। IP कैमरे के लिए हम लैन वायर का यूज करते हैं, ठीक है। कहीं पहला वीडियो आपने देखा होगा तो आपको पता होगा कि IP कैमरे के लिए इंटरनेट वाला लैन वायर कैट सिक्स वायर यूज करते हैं, है ना, इंटरनेट वाला कैट सिक्स वायर यूज करते हैं, और HD कैमरे के लिए थ्री प्लस वन वायर को यूज करते हैं। थ्री प्लस वन वायर के लिए तो आपको बीएनसी डीसी लगता है, लैन वायर के लिए आपको आर जे फोर्टी फाइव का कनेक्टर को पंच करना रहता है, जिसके लिए आपको पंचिंग टूल की जरूरत होती है। और लैन वायर कहीं ब्रेक हो जाता है तो उसको टेस्ट करने के लिए आपको लैन टेस्टर का यूज करना रहता है। कहीं आपके चलो एक कैट सिक्स वायर आपने दौड़ाया है और दोनों तरफ आपने आर जे फोर्टी फाइव का कनेक्टर का पंच किया है, तो ये पंच सही हुआ है कि नहीं, इसे चेक करने के लिए आपको लैन टेस्टर की भी जरूरत होती है। तो IP कैमरे installation के लिए दो चीज की एक एक्स्ट्रा जरूरत होती है, एक पंचिंग टूल की और एक लैन टेस्टर की। आपको फुटेज दिख रहा होगा। ये सभी सामान, सामान को आपको कहां से खरीदना है दोस्तों, नीचे में डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां से आप परचेस कर सकते हैं। एक एक सामान को आप परचेस करेंगे तो अच्छा रहेगा, वरना मैं कुछ बंडल वाला भी लिंक दे दूंगा जहां से आप सभी सामान को एक ही जगह से आप परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ तक कहीं आपने ध्यान से वीडियो को कंप्लीट क्लास को देखा है तो आपको समझ में आ गया होगा CCTV कैमरे कितने प्रकार के होते हैं, कितने टेक्नोलॉजी CCTV कैमरे में है, analog, HD और IP कैमरे में क्या क्या डिफरेंस होता है। आप खुद से बता सकते हैं, नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हो कि आपने क्या इस क्लास से सीखा, analog, HD और IP कैमरे में क्या क्या अंतर आपको पता है, नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। इस वीडियो में बस दोस्तों मेरा काम खत्म होता है और आपका काम शुरू होता है। जो भी कैमरा installation का काम सीखना चाहता है आपके आसपास जितने भी आपके ग्रुप है सभी ग्रुप में आप इस वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो कहीं आपको अच्छा लगता है, और आगे इसी टाइप की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आने वाले वीडियो में मैं तीसरा क्लास अपलोड करने वाला हूं जहां पे आपको कंप्लीट HD कैमरे के बारे में जीरो से लेकर लास्ट तक के पूरी जानकारी दूंगा, कैसे प्रैक्टिकल हम HD कैमरे को इंस्टॉल करते हैं। तो, तो मिलेंगे दोस्तों तीसरे क्लास में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद।